ग्यान इंस्टिटीट ग्यान इंस्टिटीट के आज किस लेक्चर में आप सब का स्वागत है जैसा कि आप जानते हैं कि हर बार हम लेकर आते हैं आपके लिए कुछ खास तो आईए शुरू करते हैं आज का टॉपिक मैं सैलेंज है आपके अपने ज्यान इंसिट्यूट के यूटूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ तो घड़ी के हम कई lectures देख चुके हैं पार्ट में पार्ट बार्ट पार्ट टू पार्ट त्री ऐसे कई lecture देख चुके हैं तो आज नया lecture घड़ी में next टाइप से अपन पढ़ते हैं इस टाइप में आपको question solve करना है किस प्रकार के किस प्रकार के आपके सामने की question दिया गया है क्या है question एक घड़ी किरम सहा एक बज़े एक बार दो बज़े दो बार अरता जितना समय होता है उतनी घड़ी भी उतनी बार बसती है तो पांच घंटे में घड़ी कितनी बार बज़ेगी मतब इस प्रकार के question बजने घंटी बजने गड़ी बजने वाले पर आते हैं तो ऐसे कॉस्चिन तुरॉंत देखते हैं एक गड़ी एक मज़े एक बार दो बज़े दो बार तीन बज़े तीन वार तो पांच वार पांच वो आपका आंसर पहले ही ऑप्शन रहता और बच्चे टिक कराते बच्च उन्हें पता है वो एक्जामनर है आपके दिमाग से खे दो बज़े एक बार दो बजे जो वहित्व क्या रहें पूछ गणते मैं तक फुरौपवजें कीटे बार कोशी फंच बज को कितनी निए पाइसे कोश्चन आए हैं यह बजे लग दो बजे दो आपको तीन वजे तीन वार चार बजे चार बाइं होंगी तो टूटल कर दो इनका योपफ़ करना पड़ेगा आपको योपफ़ कर तो दो और एक तीन तीन दीन छह चाहता सो पांच पंद्रा पैसका राइट आंसर पांच नहीं है यहां रखना जल्द ही नहीं पड़ना पंदर्क सकती पड़ रहे हैं युद्द पर आधारत को तो यहां रखना है यह तो पांच गंटे का हो गया ऐस पचीज गंटे हो चौवीज गंटे हो दिखिया दस गंटे हो सर ऐसे कॉश्यन हो तो कैसे करें सर अम प्लस नहीं करना चाहिए उसके लिए एक और ट्रिक है आपकी वह ट्रिक क्या है सीधा एन एन प्लस बन अपॉन टू यह यूज कर ल गंटे कुछे हैं उन गंटे में आप एन एन प्लस बन अपॉन टू मतलब आणसर कैसे निकलेगा एन कमानिया किता है पांच पांच में जोड़ दो छे पांच वाटे दो तो तीया चे पांटिया पंडरा कैल्कुलेशन जब स्टॉंग हो जाती है तो आपने आप जल्दी कि दिन निकलाएगा ठीक है सब फिर फॉर्मूला बता दिया को फॉर्मूला नहीं सीखना है तो यसे भी याद रख सकते जू संक्या दिये उसमें एक जोड़ दो दूखा भाग दे ठीक है तो आप अपने इसाफ से उसको कर सकते हैं ठीक है तो इसको कर लिए अब आपसे ह परशन है अगर इसी में हम घुमा दें बारा घंटे कर दें यहां फर पांच घंटे की जगे हम कित्ता घंटे कर दें बारा घंटे कर दें तो क्या आएगा अंसर सारा में फॉर्फुला मालूम जल गिया है तो आप आगाम से कर सकते हैं कामान कित्ता है बारा बारा में जोड़ दो तो कित्ते हो गए तीरा बटे कित्ता कर दो दो तो का भाग 12 में दे दो 2 शक्के 12 ठीक है अब तेरा का 6 मैं गुणा कर दो तेरा पन्ना प्रेसर तेश्चा अठतर ठीक है तो आपके कित्नी बार बजेगी अठतर बार बजेगी ठीक है ऐसे 12 गंटे 6 गंटे 7 गंटे ऐसे आप निकाल सकते हैं लेकिन अगर हमने कह दिया अब आपसे कौश्चा दिया कि आपसे कौश्चा बे दिया कि सूबह गंटे मैं कित्नी बार बजेगी सूला गंटे मैं कित्नी बार बजेगी तो अब अच्छे क्या राई चांसल लगा के आएंगी सन्ने ट्रिक बताई सूला एक जोड़ दो सत्तरा बटी दो ठीक है अब दो नम दो अठी सूला ठीक है दो अठी सूला और सत्तरा अठी आपको नहीं आता आप बुणा कर दो 107 ऑareth सत्ते 509 कम आठ और 5 13 छह से 136 यह आंशा सचाँ गाए ढॉल कि यह आ sistema गलब हैं क्यों गलब है की एन करमा जो होगा वह वारा होगा अधिक्तं मार के स्टीके धिन की यह उरी अधिक्तं मार होता है क्योंकि आप गडी में अंक कितने रहते हैं 12 के बारा के बाद अपने आप एक और दो क्फारा के बाहने या फे भी अपकू जब गंटी वाले घड़ी वाले बजने वाले क्वश्चन आए एहन का अधिकतमाान कितना लेना है बारा यह सोथ आप घुमाते बहुत पूरी चीज पहले क्यों नहीं बतातेगे आप आप कितना द्यान से दिख रहे हैं और कितना सुनव कि अगर हम सारी चीजह पहले ही उता देंगे तो फिर पढ़ाने का क्या मचा है उस्सा इसलिए इंद्रपाल सब्सक्राइब और हमारे पूरी टीम कहती है कि भीडियों को पूरा देखें कि युद्धियों को पूरा देखने से कुछ ना कुछ तो आपको नया जरूर मिलेगा इसलिए हम लोग हर चीज नहीं लेके आ रहे हैं आप लोग और जितना हम लोग मैनत कर रहे हैं वो सब आपके लिए ही कर रहे हैं कि जल्द से जल्द आपको नौकरी मिले नौकरी मुझे नहीं लेना है मुझे मेरी एज निकल गए कोसिस कर रहे हैं कि आप लोग को बहुत जल्दी नौकरी मिले इसी में हमें बहुत जादा खुशी होगी ठीक है और ये भी नहीं है कि आपकी नौकरी लग जाएगा तो आप हमें सेली दो खुशी ठीक है साख्षक्ता मिशन साख्षक करना हमारा उद्देश है और हर सिक्षक्ता यहीं उद्देश होता है कि उसका स्टूडेंट बहुत तरक्की करें और उचाहियों को प्राप्त करें तो ध्यान रखना यहां स्काइट के कॉस्चन में आपको हम नहीं गुमाएंगे बस यह ही है आपकी ट्रिक की एन एन प्लस बन अपॉन टू और एन का अधिकता मान बारा लेना है लेकिन किस टाइक के पैटन में आपकी जब बजने वाले कॉस्चन आए गड़ें ठीक है चलो तो आब इस टाइक कॉस्चन 16 गंटे में पूचे तो पहले बारा फिर चाह तो बारा के लिए निकाललो 12 गोड़े 13 बटे दो प्लस अब 4गंट तो चाह तो पांछ बटे दो ऐसे सौका करमाई आलो eligible 12 गंटे के लिए निकाल और ऑर फिर अटे चाहर दो सब्सक्रास के बारा तो च्छत के बारा है एगांच लोड़ें लिए फो से आउतिट और ऐरा कितना होगा आठासी तो कुल कितनी बार बजेंगी आपकी 18 बार बजेंगी ठीक है समझ में आ गया होगा 12 अधिक्तम होता है ठीक है 16 गंटे में पूछ लिया आपका 12 गंटे आजाएं आपसे पूझ लिया जा 24 गंटे में, 24 गंटे आजाए आपसे, एक और देख लें, तो अधिकतम मान कितना होता है, आपका 12 गंटे, ठीक है, एक बारा हो, एक बारा, तो 12 गुड़े, 13 बटे 2, प्लास बारा गुड़े, 13 बटे 2, 2 चक्के, 12, 13 चंग, 78, दो चक्के, 12, 3 चंग, 78, अटतर और अटतर जोड़ दोगे, 8, 8, 16, 7, 7, 14, और एक बंदरा, तो टोटल कितनी बार बजेंगी, 156 बार बजेंगी, इस टाइप के क्वश्चन, आपको किलियर हो गए होंगे, घड़ी के बजने वाले क्वश्चन, कैसे सॉल्व किये जाते हैं, नेक्स टाइप देखते हैं, देखें नेक्स टाइप, राम, सुबह, आठ वा, नौ बजे के बीच में स्कूल जाता है, तथा, पांच वा, शे बेंदे के बीच में स्कूल से बापस आता है, तो आकर देखता है कि घड़ी की दौनों सुछियों ने अपना इस्थान आपस में परिवर्थित कर लिया है, तो राम किस समय स्कूल गया था, तो यह पैटन किस टाइप को गया जब सुरियां, आपस में क्या हो जाएं? परि पूछ रहा है वो हम से तो जाने का समय है तो ताइम जी निकलेगा वह आठ और नौ बजे के बीच में निकलेगा क्योंकि वह आठ और नौ के बीच में गया होगा ना इस तो question नहीं कहा दिया मतलब समय तो fix हो गया कि आठ बच कर कुछ मिनिट निकलनी है इतना आप तो सोची सकते हैं कि आठ और नौ बजी वह जा रहा है तो जाने का समय क्या हो गया आठ और नौ ठीक है एक जाने का समय लिए तो जाने का समय लिए तो जाने का रहा है आठ और नौ तो मैं इतना clear हो गया कि आठ और नौ के बीच का ही समय निकलेगा तो जारा आठ सबस्सक्राइब है शहां तो हैं किस समय रहा है किस समय सब्सक्राइब है C3 हुआ टीक है तो लिए तो इसकी ट्रिक क्या है ट्रिक आप 0 raha पर सबस्क्राइब भज पिपि ऑशनाrare बज कर सलिए है बचकर अनुपा, 60 बटे कितना, 13 बटे समय, ये आपकी क्या है ट्रिक, इस ट्रिक से हल करो, इस ट्रिक से हल करो, question का answer प्रिक क्या है, बचकर अनुपा, 60 बटे, 13 बटे समय, अब सरी बचकर उसमय क्या है, बचकर मतलब, बचकर हम आपको अधार ये कितने बचकर, आठ बच्का जो पहला समय दिया तो आपको किस समय का समय आप जाने का समय आठ पर नहीं तो इसके क्रोस में प्रोस में प्रोस में जो आपको पूछ रहा होता तो नहीं थ्यान रखना है जाने का समय पूछ रहा है तो क्या लेना है आपको 6 लेना है यहां पर बनने का ले लिए 6 तो बस अब आप सॉल्व कर सकते आठ बचकर ठीक है कित्ता चैचंचती वाटे कितला हो जाएगा अब 3 का भाग देड़ो आप इते में 360 में कि आउ माती तेरा का भाग 360 पूच्छ जाता हो जाएगा तेरा दूनी कित्ता हो जाएगा चाफ बच्छे कितना सब्सक्राइब तो यह तो यह तो यह आगे आपका समय आठ बचकर 27 सही नो बटे तेरा अगर नीची दिखाई नहीं दे रहा है आप लोग को तो हम यह आल के दे रहे अंसर आठ बचकर 27 सही नो बटे तेरा मिनिट पर जाने का समय होगा किसका रांग का तो ट्रेक आ गई होगी आपको समझ में नहीं आई होगी तो यह और प्वास्टन इसी पैटरन का देख ले रहे हैं ट्रिक तो किलियर है बचकर मतलब पहले वाला समय और साथ बटे देरा गुड़िस समय समय मतलब आपको जाने का समय पूछ रहा है तो आठ की क्रोस में क्या लिखा है इसलिए यहां पर छे आठ बचकर तीन सो साथ बटे देरा को स्वाल कर दिया आठ बचकर सकता इसाही नौबटे देरा मिनिट आपको राइडान दूसरा क्वेशन देखते हैं उसी पैटरन था कि सोनम प्रादा का ग्यारा से बारा बजे बाजार गई जाने का समय क्या होग तता जो पर दो से तीन के बीच लॉटी तो नीं आने का समय क्या होगीा दो से तीन ग्यारा से बारा वजे बाजार गई, दो से तीन के बीच वापिस लौटी, तो उसमें देखा कि गड़े की दौनों स्रीया की स्तिती परिवर्तित हो गई, तो भाई कितने वजे वापिस लौटी, लौटी मतलब आनी का समय ग्याद करना है, आनी का समय ग्याद करना है आपको, तो आनी का समय अगर ग्याद करना है मतलब दो और तीन के बीच का समय निकलेगा, तो 2 अदिन के बीच वे तो 2 के क्रोस में हमने लिख लिया 12 जा गुड़ा गनना है उस ट्रिक में तो ट्रिक क्या थी अपनी बज कर ठीक है 60 बटी कितना 13 गुड़े कितना हो जाएगा समय ठीक है तो बज कर कितने 2 बज कर ठीक है 60 बटी 13 60 वटे 13 60 वटे 13 गोड़े समय कितना है समय कितना लेना है 12 12 12 272 620 वटे 13 आप 13 का भाग देदो कितने में 720 में 720 में तो 13 पनना 65 3 चंग गड़कतर ज़्यदा ता हो जाड़ेगा तर तेरा फरना webusot तो ही कितना आगए आपका साथ सा ही ढ़ना पैसर भाणा पैसर अब आपकेंटा पचाप तो आपका आगे ने वाAnd Same पच्पन सही पांच वटे 13 मिने तो अब आपका फिलियर हो गया होगा यह कौन से समझ में आ रहा होगा सभी को अगर समझ में आ रहा है सबको तो आप लोग कमेंट वॉक्स में कमेंट जरू करें तो द्यान लगना ट्रिक क्या है बचकर 60 वटे 13 गोड़े समय कितने बचकर वापस आना है दो बचकर दो अतीन के बीच में वापस आ रही है तो आपको समझ में आ रहा होगा तो यह आज के इस लेक्चर में आपने दो टाइप के क्वेश्चन पढ़ लिए एक घंटी के बजने वाले और जब दोनों स्वियां परिवर्तित कर दी जाती है तो आपको अमपर कहें कि प्राता काल एक प्राता काल दस वजे से ग्यारा वजे कोई भी लेलो एक्जाम पर यहां पर लेलो हरी प्राता काल दस से ग्यारा वजे बाजार गया और दो पहर चार से पाँच के भी बापिस लोटा आप कुश्चिन खुर बना सकते हैं तो उसने देखा कि गड़ी की दौनों से या क्या की स्थिति क्या हो गई परिवर्तित हो गई तो वाई कितने बजे बापिस लोटा यह आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीना है तो आज के लिए इतना ही नेक्स लेक्चर में नेक्स टाइप से पढ़ेगे धन्यवाद